नमस्कार दोस्तों, BABA AYURVEDA में आपका स्वागत है, जिसमें आपको आयुर्वेद से जुड़ी सभी जानकारियां बतलाई जाती हैं। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हम भांग के नशे वाले गुण को दूर कर शरीर को ताकतवर व स्फूर्तिवान बनाकर शरीर का कायाकल्प कर सकते हैं। काम योग की समस्या से बंधे स्त्री या पुरुष कैसे अपने आप को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं सिर्फ भांग के द्वारा, जो लगभग पूरे भारतवर्ष में बहुत अधिक मात्रा में पैदा होती है। इसे गांजा, विजया व वाइफ ऑफ धतूरा के नाम से भी जाना जाता है। आपकी भाषा में क्या कहते हैं और क्या प्रयोग करते हैं, कृपया कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, भांग के गुण अमृत समान है, परंतु इसमें एक ऐसा गुण है जो नशा पैदा करता है। यह नशा पैदा करने वाला गुण भी बहुत लाभदायक है, परंतु सिर्फ उनके लिए जो इसकी सेवन विधि विधिवत जानते हैं। इसलिए भांग को सभी प्रयोग नहीं करते हैं और जो इसका इस्तेमाल करता है उसे भी समाज में अच्छी दृष्टि से नहीं देखा जाता है। भांग से उसका नशा वाला गुण दूर करने की कई विधियां हैं, जिसमें से एक है भांग को तब तक धोना जब तक उसमें पानी का रंग बदलना बंद ना हो। चार से पाँच बार भांग को धोने से भांग से नशा वाला गुण दूर होकर पानी में मिल जाता है, जिस कारण पानी का रंग हल्का लाल, काला व हरा दिखाई पड़ता है। भांग को धोते धोते पानी का रंग ना बदले तब समझ जाना चाहिए कि भांग नशा रहित हो गई है। आयुर्वेदानुसार इसे ही धुली हुई भांग कहते हैं। अब इन भांग के पत्तों को सिलबट्टे या किसी भी यंत्र की सहायता से पीस ले और इकट्ठा कर ले। एक वयस्क व्यक्ति के लिए पंद्रह से बीस भांग की पत्तियां एक अच्छी मात्रा है, जो मैं अपने अनुभव से बता रहा हूँ। दूसरी तरफ पांच इलायची, एक लौंग, दो काली मिर्च और शरीर अनुसार बादाम, नारियल, काजू, पिस्ता व अखरोट ले। साथ ही स्वादानुसार लगभग बीस ग्राम मिश्री ले और इन सभी को इकट्ठा कर किसी भी यंत्र की सहायता से बारीक पीस ले और धुली हुई भांग की चटनी में मिला दे।
आखिर में आपको उबला हुआ परंतु ठंडा दूध लेना है, लगभग आधा लीटर, और सभी सामग्री को इस दूध में अच्छे से एक जक जान कर देना है। उसके बाद किसी डबल जाली वाली बारीक छालनी से या दो तह वाले सूती कपड़े से इसे छान लेना है और पी लेना है। यह ठंडाई आपकी भूख बढ़ाएगी, कब्जियत दूर करेगी, प्यास लगाएगी, पाचन क्रिया तंदुरुस्त करेगी, शरीर में बल बढ़ाएगी, काम शक्ति जो क्षीण हो गई है उसमें आश्चर्यजनक लाभ प्रदान करेगी, नींद अच्छी आएगी परंतु आलस्य कोसों दूर चला जाएगा, पेशाब से जुड़ी सभी समस्याएं नष्ट करेगी, पुरुषों व स्त्रियों को यौन से जुड़ी सभी समस्याओं में बहुत अच्छा लाभ प्रदान करेगी। इनके अलावा दाद, खाज, खुजली, गुर्दे व मसाने की गर्मी, माइग्रेन, फोड़े व फुंसी, नज़र की कमजोरी, बालों का सफ़ेद होना जैसी बहुत सी बीमारियों व समस्याओं में यह विजय प्राप्त करती है। शायद इसी वजह से भी इसका नाम विजया रखा गया, क्योंकि औषधियों में सबका राजा भांग ही बताया गया है। बाकी उन पुरुषों व स्त्रियों से इसे इस्तेमाल करने की ज़रूर सलाह दूंगा जो अपनी जनेन्द्रियों की समस्याओं से ज़्यादा परेशान रहते हैं और एलोपैथी की दवा खा खाकर परेशान हो गए हैं। दोस्तों, भांग या जिसे गांजा भी बोलते हैं, इसकी जानकारी पर अगर बात की जाए तो एक किताब तैयार हो जाए, परंतु समझदार व्यक्ति के लिए भांग की यह संक्षिप्त जानकारी बहुत फायदेमंद साबित होगी। बाकी जल्दी ही भांग के पौधे पर भी वीडियो आने वाली है, जिसमें इसके रहस्यमय गुणों की जानकारी भी आपको प्राप्त होगी। इसलिए वीडियो को लाइक व शेयर करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको प्राप्त हो, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो देर किस बात की, अभी सब्सक्राइब करें BABA AYURVEDA चैनल को। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।